वो बेवफा हमारा इम्तिहान क्या लेगी, मिलेगी नजरों से नजर तो नजर झुका लेगी, और मेरी कब्र पर दिया मत जलाने देना यारो, वो नादान है अपना हाथ जला लेगी। तो प्यारे दोस्तों नमस्कार, CASS Classes में मैं चंद्रहास Haryana GK सीरीज में एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। और आज दोस्तों हम बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से इस लेक्चर में, इस वीडियो के अंदर एक पंचकुला डिस्ट्रिक्ट है, वो पंचकुला डिस्ट्रिक्ट जिसका पार्ट टू लेकर आपके सामने आए। पंचकुला का पार्ट वन आपने नहीं देखा है तो पार्ट वन जरूर देखिएगा, उन सभी पॉइंटों को आप नोट कर लीजिएगा, इससे बाहर एग्जाम में कुछ भी नहीं आने वाला है। तो दोस्तों यदि आप मेरे चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो ताकि जब भी लेटेस्ट वीडियो आए सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो पार्ट वन जरूर देखिएगा। आज इस वीडियो के अंदर हम पंचकुला का पार्ट टू करेंगे, पंचकुला पार्ट टू के बारे में पढ़ेंगे। आज पंचकुला डिस्ट्रिक्ट को इस वीडियो में हम खत्म कर देंगे। पार्ट वन नहीं देखा है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि पार्ट वन आप जरूर देखें, पंचकुला पार्ट वन। और आज हम पंचकुला पार्ट टू का जिक्र करेंगे। पार्ट वन में हमने पंचकुला का गठन कब हुआ था, पंचकुला डिस्ट्रिक्ट कैसे बना था, क्या-क्या गतिविधियां हुई थी, किसके कारण पंचकुला डिस्ट्रिक्ट बना था, सारी चीजें हमने बताई थी। बाद में हमने एक कालका शिमला रेलवे के बारे में भी बताया था, पिंजौर के अंदर एक यादवेंद्र गार्डन पड़ता है, उससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम से रिलेटेड वो सारे पॉइंट हमने करवाए थे। दोस्तों आज पंचकुला पार्ट टू है और पंचकुला पार्ट टू के अंदर, पंचकुला पार्ट टू के अंदर हम बहुत जबरदस्त तरीके से जितने भी पंचकुला के पर्सन बच गए, क्वेश्चन बच गए, वो सारे क्वेश्चन क्लियर करेंगे। तो देखिए एक बार समझने की आप कोशिश करें। पंचकुला पार्ट टू के अंदर लास्ट टाइम हमने पढ़ा था दोस्तों, लास्ट जो क्वेश्चन था पार्ट वन में उसमें था एक पिंजौर विरासत उत्सव का जिक्र था, पिंजौर विरासत उत्सव। दोस्तों ये जो पिंजौर विरासत उत्सव है ना, इस पिंजौर विरासत उत्सव की शुरुआत दो हज़ार छह में हुई थी। और पिंजौर विरासत उत्सव की शुरुआत कौन करता है तो भारत जो सरकार है ना, भारत सरकार, इस भारत सरकार का जो अपना पर्यटन डिपार्टमेंट है, पर्यटन विभाग है, वो पिंजौर हेरिटेज फेस्टिवल का आगाज करता है। और पिंजौर विरासत उत्सव जो जिसकी शुरुआत दो हज़ार छह में हुई थी, प्रत्येक वर्ष पिंजौर हेरिटेज फेस्टिवल मनाया जाता है। इसका प्रबंधन मैनेजमेंट का कार्य भारत सरकार का पर्यटन विभाग करता है। दोस्तों चौधरी बंसीलाल की डेथ भी दो हज़ार छह में हुई थी। अरविंद केजरीवाल को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार भी दो हज़ार छह में मिला था। और हरियाणा सरकार ने बालिका शिशु वर्ष किस वर्ष को घोषित किया था तो दो हज़ार छह को घोषित किया था। और दो हज़ार छह में ही सिरसा और महेंद्रगढ़ के अंदर नरेगा की शुरुआत हुई थी। बाबा रामदेव ने पतंजलि योगपीठ ट्रस्ट की शुरुआत दो हज़ार छह में की थी। पांडिचेरी का नाम पुदुचेरी दो हज़ार छह में हुआ था। और पिंजौर हेरिटेज फेस्टिवल, पिंजौर विरासत उत्सव जिसकी शुरुआत भी दो हज़ार छह के अंदर हुई थी। यहां तक हमने पंचकुला पार्ट वन के अंदर पढ़ लिया था। अब हम पंचकुला पार्ट टू का जिक्र करेंगे। दोस्तों अपने पास में नाम आता है, एक गुरुद्वारा पड़ता है जिसका नाम है नाडा साहिब गुरुद्वारा।
नाडा साहिब गुरुद्वारा का जिक्र किया जाए तो ये नाडा साहिब गुरुद्वारा लास्ट में पिंजौर का जिक्र हुआ था, तो नाडा साहिब गुरुद्वारा दोस्तों पिंजौर के अंदर ही पड़ता है। नाडा साहिब गुरुद्वारा है ये कहां पर पड़ता है तो दोस्तों आप बताओगे नाडा साहिब गुरुद्वारा पिंजौर के अंदर है। भाई घटना 1688 की है, 1688 की। 1688 में गुरु गोविंद सिंह, गुरु गोविंद सिंह, गुरु गोविंद सिंह बागानी के युद्ध में, बागानी के युद्ध में, बागानी के युद्ध का जिक्र है दोस्तों, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है। 1688 में, 1688 में गुरु गोविंद सिंह बागानी के युद्ध में हिमाचल प्रदेश के पोंटा साहिब, पोंटा साहिब से जब निकले थे ना, पोंटा साहिब से जब निकले थे, पोंटा साहिब से जब निकले थे तो भाई साहब ध्यान रखिएगा वो गुरु गोविंद सिंह नाडा साहिब गुरुद्वारे में रुके थे। ध्यान रखिएगा दोस्तों, पोंटा साहिब, पोंटा साहिब से हिमाचल प्रदेश से जब गुरु गोविंद सिंह चले बागानी के युद्ध के लिए, जो 1688 के अंदर की घटना है, इस बागानी के युद्ध में जब गुरु गोविंद सिंह जा रहे थे तो वो पंचकुला में पिंजौर में जिस स्थान के ऊपर रुके थे, आज उसी स्थान के ऊपर एक गुरुद्वारा है और उस गुरुद्वारे का नाम नाडा साहिब गुरुद्वारा है। तो नाडा साहिब गुरुद्वारा जो पिंजौर पंचकुला के अंदर पड़ता है दोस्तों, ये कौन से सिख गुरु से रिलेटेड है? तो गुरु गोविंद सिंह से रिलेटेड है। इसी के साथ में दोस्तों यहां पर एक मांझी साहिब भी गुरुद्वारा पड़ता है, मांझी साहिब गुरुद्वारा, मांझी साहिब गुरुद्वारा, मांझी साहिब गुरुद्वारे का दोस्तों जिक्र किया जाए तो ये हरियाणा में एक तो पड़ता है पिंजौर में, पिंजौर पंचकुला में, एक पड़ता है अंबाला में, एक पड़ता है रोहतक में, एक पड़ता है कैथल में। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे आप मेरे साथ में विश्वास के साथ में बने रहिएगा, मैं बहुत अच्छा करने का प्रयास करूंगा। तो मांझी साहिब गुरुद्वारा जो है ना, मांझी साहिब गुरुद्वारा, ये मांझी साहिब गुरुद्वारा कहाँ है? तो दोस्तों आप बता देना मांझी साहिब गुरुद्वारा पिंजौर में। नाडा साहिब गुरुद्वारा भी कहाँ है? तो दोस्तों आप बताएंगे पिंजौर में। इसके बाद में दोस्तों यहां पर पिंजौर में एक सतवा तीज का मेला लगता है, सतवा तीज का मेला, सतवा तीज का मेला, सतवा तीज का मेला यह कहां पर लगता है? तो आप बता देना सतवा तीज का मेला लगता है दोस्तों पिंजौर में। आपसे यदि साथियों, आपसे दोस्तों प्यारे मित्रों, प्यारे लाडलो, आपसे यदि क्वेश्चन पूछे ना तीज का मेला कहां पर लगता है, तीज का मेला, तो तीज का मेला लगता है अंबाला में। और दोस्तों आपसे यदि पूछ लेना सतवा तीज का मेला, सतवा तीज का मेला कहां पर लगता है, तो आप बता देना पिंजौर में। तीज का मेला, तीज का मेला ध्यान रखिएगा अंबाला में, और सतवा तीज का मेला कहां लगता है तो आप बताएंगे पिंजौर के अंदर लगता है। बहुत जबरदस्त तरीके से पढ़ेंगे, बस आप मेरे साथ में बने रहना, वीडियो पर अंत तक जरूर बने रहना। उसके बाद में दोस्तों अपने पास में नाम आता है, भाई हम मान लेते हैं कि ये अपने पास में इस प्रकार से ये जो है इस प्रकार से ये हरियाणा का अपने पास में ये दिशा है, ये उत्तर, ये पूर्व, ये पूर्व, और ये जो अपना इलाका है ना, ये वाला इलाका, ये हरियाणा का कौन सा इलाका है तो आप बताओगे उत्तर पूर्वी इलाका है, उत्तर पूर्वी इलाका। कहने का मतलब अब हम जिक्र करेंगे पंचकुला के अंदर जो पहाड़ियां स्थित है उनका।
तो दोस्तों हरियाणा के उत्तर पूर्वी दिशा का यदि जिक्र किया जाए, प्यारे साथियों बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है। हरियाणा के यदि उत्तर पूर्वी दिशा का जिक्र किया जाए तो उत्तर पूर्वी दिशा के अंदर जो पहाड़ियां फैली हैं उन पहाड़ियों को हम शिवालिक हिल्स के नाम से जानते हैं। शिवालिक हिल्स समझने की कोशिश कीजिएगा, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है, समझने की कोशिश कीजिए। हरियाणा के उत्तर पूर्वी दिशा में जो पहाड़ियां फैली हैं उनको हम शिवालिक की पहाड़ियों के नाम से जानते हैं। शिवालिक की पहाड़ियां पंचकुला में, अंबाला में और यमुनानगर में स्थित है। शिवालिक की पहाड़ियां पंचकुला में, अंबाला में और यमुनानगर में स्थित है और हरियाणा के उत्तर पूर्वी हिस्से में स्थित है। और कहां कहां पर स्थित है? पंचकुला में, अंबाला में और यमुनानगर में। ये पे के नाम से याद रखिए, जैसे गूगल पे वगैरह नहीं होता है उस प्रकार से आप याद रखिएगा, पंचकुला, अंबाला और यमुनानगर के अंदर शिवालिक की पहाड़ियां फैली है। कौन सी दिशा में फैली है? उत्तर पूर्वी दिशा में। उत्तर पूर्वी दिशा में अपने पास में या हरियाणा के साथ में कौन सा राज्य लगता है? तो उत्तर पूर्वी दिशा में हरियाणा के साथ में दोस्तों राज्य लगता है हिमाचल प्रदेश। ठीक है, हिमाचल प्रदेश लगता है। और उत्तर पूर्वी दिशा में पहाड़ियां लगती है शिवालिक और राज्य लगता है हिमाचल प्रदेश। और हिमाचल प्रदेश के साथ में भी वही जिले लगते हैं जो जिले किसके साथ में लगते हैं? शिवालिक की पहाड़ियों के साथ में, पंचकुला, अंबाला और यमुनानगर। ठीक है ना प्यारे साथियों, क्लियर हो जाना चाहिए, बड़े जबरदस्त तरीके से अपन पढ़ेंगे। लेकिन पंचकुला डिस्ट्रिक्ट में दोस्तों, पंचकुला डिस्ट्रिक्ट में, यहां पर पंचकुला डिस्ट्रिक्ट में, ये ऊपर देख रहे हो ना आप, पंचकुला डिस्ट्रिक्ट में जो शिवालिक की पहाड़ियां फैली है, पंचकुला डिस्ट्रिक्ट में जो शिवालिक की पहाड़ियां फैली है उनमें से अधिकतर पहाड़ियों को मोरनी हिल्स के नाम से भी जानते हैं। पंचकुला डिस्ट्रिक्ट में जो दोस्तों शिवालिक की पहाड़ियां फैली है ना, शिवालिक, उन पहाड़ियों को अपन मोरनी हिल्स के नाम से भी जानते हैं। मोरनी हिल्स या मोरनी की पहाड़ियां, जो हरियाणा का एकमात्र हिल स्टेशन है। हरियाणा का एकमात्र हिल स्टेशन का जिक्र किया जाए तो मोरनी हिल्स हरियाणा का एकमात्र हिल स्टेशन है। और मोरनी की पहाड़ियां जो पंचकुला के अंदर शिवालिक का हिस्सा है। इन मोरनी की पहाड़ियों की औसत ऊंचाई कितना है दोस्तों? 1220 मीटर। 1220 मीटर एवरेज यदि हाइट का जिक्र किया जाए तो मोरनी की पहाड़ियों की औसत ऊंचाई है 1220 मीटर। ये जो मोरनी की पहाड़ियां हैं इनका सर्वोच्च शिखर कौन सा है दोस्तों? करहो। और इस करहो की ऊंचाई कितना है? 1514 मीटर इसकी ऊंचाई है। आपसे यदि साथियों ये पूछ ले कि हरियाणा का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? करहो। यदि आपसे पूछ ले हरियाणा में मोरनी हिल्स का अथवा शिवालिक का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? करहो। और हरियाणा में दोस्तों हिमालय का सर्वोच्च शिखर पूछ ले करो, उत्तर हरियाणा का सर्वोच्च शिखर पूछ ले करो, और पूरे हरियाणा का सर्वोच्च शिखर पूछ ले करो। और इस करहो की ऊंचाई दोस्तों कितना है तो आप बता देना साथियों 1514 मीटर, 1514 मीटर इस करहो की ऊंचाई है।
दोस्तों मोरनी हिल्स के ऊपर मिट्टी किस प्रकार की मिलती है? तो दोस्तों आप बताओगे पथरीली मिट्टी। पथरीली ऑप्शन में ना आएगा तो आपने बतानी पड़ेगी लेटराइट मिट्टी। मोरनी हिल्स के ऊपर मिट्टी मिलती है पथरीली, मोरनी हिल्स के ऊपर मिट्टी मिलती है पथरीली। भाई पहाड़ी इलाकों के ऊपर मिट्टी पथरीली ही मिलेगी। मोरनी हिल्स के ऊपर दोस्तों मिट्टी कौन सी मिलती है? पथरीली। और पथरीली ऑप्शन में ना आए तो दोस्तों आप बता देना लेटराइट मिट्टी। मोरनी हिल्स के ऊपर दोस्तों सबसे ज्यादा फसल कौन सी होती है? तो मोरनी हिल्स के ऊपर सबसे ज्यादा फसल होती है जो हरड़। मोरनी हिल्स के ऊपर सबसे ज्यादा जो क्रॉप्स होती है, मेजर क्रॉप्स जो मोरनी हिल्स की है, प्रमुख जो फसल है वो कौन सी है? तो प्यारे साथियों आप बता देना जो हरड़ है। जो हरड़ मोरनी हिल्स की मेजर क्रॉप्स है, प्रमुख फसल है। मोरनी हिल्स, मोरनी हिल्स के ऊपर सबसे ज्यादा वृक्ष कौन से मिलते हैं? चीड़ व देवदार के वृक्ष मिलते हैं। चीड़ व देवदार के वृक्ष। मोरनी हिल्स के ऊपर सबसे ज्यादा जो वृक्ष मिलते हैं दोस्तों वो कौन से वृक्ष मिलते हैं? चीड़ व देवदार के। और आपको तो क्वेश्चन मालूम होगा, आपको तो प्रश्न पता होना चाहिए कि जो तारपीन का तेल है, तारपीन का तेल कौन से वृक्ष की लकड़ी से प्राप्त किया जाता है? तो चीड़ की लकड़ी से प्राप्त किया जाता है। चीड़ वृक्ष जो होता है ना, चीड़ के वृक्ष, उनके तारपीन का तेल प्राप्त किया जाता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो मोरनी हिल्स के ऊपर सबसे ज्यादा वृक्ष कौन से मिलते हैं? तो आप बताए हुए चीड़ व देवदार के वृक्ष मिलते हैं। लेकिन दोस्तों एक क्वेश्चन मैं बड़ा आपसे शानदार बता देता हूं। मोरनी हिल्स है ना, मोरनी हिल्स और पिंजौर का सारा इलाका पहाड़ी है। मोरनी हिल्स और पिंजौर का सारा इलाका पहाड़ी है। तो मोरनी हिल्स और पिंजौर के बीच, मोरनी हिल्स और पिंजौर के बीच, मोरनी हिल्स और भाई साहब पिंजौर के बीच, मोरनी हिल्स और पिंजौर के बीच, समझने की कोशिश कीजिएगा, मोरनी हिल्स और पिंजौर के बीच एक मोटरसाइकिल एम्बुलेंस सेवा चलती है। मोटरसाइकिल, मोटरसाइकिल एम्बुलेंस सेवा, मोटरसाइकिल एम्बुलेंस सेवा। और ये मोटरसाइकिल जो एम्बुलेंस सेवा है ना, मोरनी हिल्स और पिंजौर के बीच में चलती है। इस मोटरसाइकिल एम्बुलेंस सेवा का नाम क्या है दोस्तों? तो आप बता देना आरोग्यम इसका नाम है। मोटरसाइकिल जो एम्बुलेंस सेवा है, भाई पहाड़ी इलाका है, चार पहिए जिसके चार टायर होते हैं वो वहां नहीं जा सकता है। तो सरकार ने मोरनी हिल्स और पिंजौर के बीच में एक मोटरसाइकिल एम्बुलेंस सेवा की शुरुआत की थी। और मोटरसाइकिल एम्बुलेंस सेवा की शुरुआत दोस्तों कब हुई थी? तो मई 2017 के अंदर, मई 2017 में मोटरसाइकिल एम्बुलेंस सेवा की शुरुआत हुई थी मोरनी हिल्स और पिंजौर के बीच में। किस नाम से हुई थी? आरोग्यम के नाम से। लेकिन प्यारे साथियों, पंचकुला डिस्ट्रिक्ट के अंदर, पंचकुला डिस्ट्रिक्ट में जो कुछ और पहाड़ियां फैली, पंचकुला डिस्ट्रिक्ट में कुछ और पहाड़ियां फैली है जो शिवालिक का हिस्सा है, उन पहाड़ियों को अपन टीपरा हिल्स के नाम से भी जानते हैं, टीपरा पहाड़ियों के नाम से भी जानते हैं। और एक बार एचएसएससी ने यह क्वेश्चन पूछा था और सभी के फिल्टर चौक कर दिए थे एचएसएससी ने। क्वेश्चन ये था कि मोरनी हिल्स को मोरनी हिल्स को टीपरा हिल्स, मोरनी हिल्स को टीपरा हिल्स से अलग करने वाली नदी कौन सी है? तो आप बताओगे दोस्तों घग्गर नदी। ध्यान रखिएगा, घग्गर, घाघरा नहीं, घग्गर। मोरनी हिल्स को टिपरा हिल्स से अलग करने वाली नदी जिसका नाम क्या है? तो आप बताओगे घग्गर नदी, जिसका नाम है, जिसका नाम क्या है? घग्गर नदी। बहुत जबरदस्त तरीके से अपन पढ़ रहे हैं, बहुत ही शानदार दोस्तों, मेरे साथ में बने रहिएगा आप, एकदम बेहतरीन तरीके से सारे पॉइंट हम क्लियर करते हुए चल रहे हैं। ठीक है दोस्तों, मेरे साथ में वीडियो पर अंत तक बने रहना, ऐसा पढ़ाएंगे कि फिल्टर चौक हो जाएंगे पूरे हरियाणा के, ध्यान रखना, सिस्टम हैंग कर देंगे और आप इतने शक्तिशाली हो जाओगे, इतने पावरफुल हो जाओगे Haryana GK में कि कोई स्टूडेंट तो छोड़ो, मास्टर ना टिक पाएगा आपके सामने। देखो एक बार नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। उसके बाद में दोस्तों अपने पास में पंचकुला के अंदर एक बहुत अच्छा मंदिर पड़ता है जिसका नाम है समलोटा मंदिर। समलोटा मंदिर, समलोटा मंदिर का जिक्र करें तो ये समलोटा मंदिर दोस्तों पंचकुला के अंदर है, और इमलोटा मंदिर पूछे ना, इमलोटा तो चरखी दादरी के अंदर है। आपसे यदि क्वेश्चन पूछे एग्जामिनर कि समलोटा मंदिर कहाँ है, तो आप बताएंगे समलोटा मंदिर पंचकुला में। और इमलोटा मंदिर दोस्तों यदि पूछे कि इमलोटा मंदिर कहाँ है, तो आप बता देना चरखी दादरी में। उसके बाद में दोस्तों अपने पास में यहीं पंचकुला के अंदर पिंजौर में एक भीमा देवी मंदिर पड़ता है, भीमा देवी मंदिर। भाई बड़ा शानदार क्वेश्चन है। भीमा देवी मंदिर जो कहां पर पड़ता है दोस्तों, तो आप बताओगे पिंजौर में, जिसका पुराना नाम पंचमपुर है। और हमने ये फर्स्ट वीडियो के अंदर बताया था कि पिंजौर का पुराना नाम क्या है। पंचकुला का जो फर्स्ट पार्ट था उसके अंदर बताया था कि पिंजौर का पुराना नाम पंचमपुर कैसे था। लेकिन भीमा देवी मंदिर जो पिंजौर में पड़ता है, इस भीमा देवी मंदिर को अन्य किस नाम से भी जानते हैं, तो आप बता देना दोस्तों उत्तर भारत का खजुराहो भी कहा जाता है दोस्तों, खजुराहो। लेकिन मैं आपसे एक क्वेश्चन बता दूं, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है। खजुराहो जो पड़ता है ना, खजुराहो वो मध्य प्रदेश में पड़ता है, और खजुराहो के अंदर मध्य प्रदेश का जो खजुराहो है, वहां के जो मंदिर है, खजुराहो के जो मंदिर है वो कौन से वंश के शासकों ने बनाए थे, तो आप बता देना चंदेल वंश के शासकों ने बनाए थे, चंदेल वंश के। ध्यान रखिएगा भीमा देवी मंदिर जो पिंजौर में है, भीमा देवी मंदिर जो पिंजौर में है, जिन्हें उत्तर भारत के खजुराहो के नाम से जानते हैं, जिसे उत्तर भारत के खजुराहो के नाम से जानते हैं। और खजुराहो जो मध्य प्रदेश में पड़ता है, और मध्य प्रदेश के जो खजुराहो के मंदिर है ना, वो चंदेल वंश के शासकों ने बनवाए थे। कौन से वंश के शासकों ने बनवाए थे? चंदेल वंश के शासकों ने बनवाए थे। उसके बाद में दोस्तों मनसा देवी मंदिर, मनसा देवी मंदिर, मनसा देवी मंदिर का जिक्र किया जाए, मनसा देवी मंदिर, तो मनसा देवी मंदिर भी दोस्तों कहाँ है, तो आप बताएंगे पिंजौर के पास में एक गांव पड़ता है जिसका नाम है मनी माजरा। मनी माजरा पंचकुला या हम कह सकते हैं पिंजौर।
मनसा देवी मंदिर, ये मंदिर भाई 1815 में बना था, 1815 में। मनसा देवी मंदिर जो पिंजौर पंचकुला के अंदर है, मनी माजरा गांव के अंदर है, ये मंदिर मनी माजरा का ही एक शासक हुआ करता था। मनी माजरा का शासक जिसका नाम क्या था दोस्तों, तो गोपाल सिंह। मनी माजरा के शासक गोपाल सिंह ने, ध्यान रखना बड़ा शानदार क्वेश्चन है। मनसा देवी मंदिर जो पिंजौर में है, मनी माजरा का शासक जो हुआ करता था गोपाल सिंह, उस मनी माजरा के शासक गोपाल सिंह ने 1815 में यह मंदिर बनवाया था। बहुत जबरदस्त मंदिर है मनसा देवी मंदिर पिंजौर में, पिंजौर के मनी माजरा गांव में। और मनी माजरा के शासक गोपाल सिंह ने 1815 में यह मंदिर बनवाया था। लेकिन ये मंदिर कौन सी शैली से बना था, ये मंदिर कौन सी शैली से बना था? तो दोस्तों आपसे यदि शैली पूछे तो कौन सी शैली से बना था, तो पंचायतन शैली से। पंचायतन जो शैली है ना, पंचायतन शैली से, ये ध्यान रखिएगा, ये मंदिर बना था। कौन सा मंदिर, तो आप बताएंगे भाई साहब ये मनसा देवी मंदिर 1815 के अंदर। ठीक है, क्लियर हो जाना चाहिए। एक बार मैं बोर्ड को साफ कर रहा हूं, यदि आपने ये पॉइंट नहीं लिखे हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को बैक करके लिख लीजिए, वीडियो को पीछे कीजिएगा और बैक करके सारे पॉइंट आप नोट कर लीजिए। ठीक है, साथ ही साथ में पॉइंट नहीं लिखे हैं तो वीडियो को आप दोस्तों बैक करें और बैक करके इन सारे पॉइंटों को आप अच्छे तरीके से, जबरदस्त तरीके से आप इन सारे पॉइंटों को नोट कर लीजिए। ठीक है दोस्तों, बहुत जबरदस्त पढ़ रहे हैं आप, बहुत शानदार तरीके से। एक आपने दोस्तों चंडी मंदिर छावनी का नाम सुना होगा, चंडी मंदिर सुना है, चंडी मंदिर छावनी का। और ये जो चंडी मंदिर छावनी है ना, चंडी मंदिर छावनी, चंडी मंदिर छावनी, इस चंडी मंदिर छावनी के कहाँ है चंडी मंदिर छावनी, तो दोस्तों आप बताएंगे पंचकुला के अंदर, मतलब चंडी मंदिर कैंट कह दे या छावनी कह दे, पंचकुला के अंदर। और ये चंडी मंदिर जो छावनी है, यहां पर अपनी जो थल सेना है, थल सेना, थल सेना मतलब आप याद रखिएगा अपनी इंडियन आर्मी, और इंडियन आर्मी का जो वेस्टर्न कमांड है ना, पश्चिमी कमांड, उस पश्चिमी कमांड का हेडक्वार्टर है चंडी मंदिर छावनी। चंडी मंदिर छावनी का जिक्र करें तो दोस्तों चंडी मंदिर छावनी पंचकुला में है। और ध्यान रखिएगा भारतीय थल सेना के पश्चिमी कमांड का मुख्यालय, इंडियन आर्मी का जो वेस्टर्न कमांड है ना, उसका मुख्यालय है चंडी मंदिर छावनी पंचकुला के अंदर। उसके बाद में दो, दोस्तों यहीं पर पिंजौर पंचकुला के अंदर एक रेड बिशप पर्यटन स्थल पड़ता है, पर्यटन स्थल, रेड बिशप पर्यटन स्थल। यहीं पर दोस्तों अपने पास में पड़ता है रेड बिशप पर्यटन स्थल, टिक्कर ताल, टिक्कर ताल पर्यटन स्थल, टिक्कर ताल पर्यटन स्थल पिंजौर पंचकुला के अंदर, टिक्कर, टिक्कर ताल पर्यटन स्थल। यहीं पर दोस्तों रामगढ़ का किला, रामगढ़ का किला पड़ता है पिंजौर पंचकुला में। यहीं पर दोस्तों अपने पास में पिंजौर पंचकुला में रानीपुर का किला पड़ता है, रानीपुर का किला, रामगढ़ का किला, रानीपुर का किला, रेड बिशप पर्यटन स्थल, रेड बिशप पर्यटन स्थल। उसके बाद में यहीं पर दोस्तों एक और शानदार सा पर्यटन स्थल है जिसका नाम क्या है तो आप बताएंगे mountain quail, mountain quail, mountain quail पर्यटन स्थल है। और यहीं पर एक संग्रहालय बन रहा है जिसका नाम है राजकीय संग्रहालय। और ये राजकीय संग्रहालय जो 30 करोड़ की लागत से बनाया जा रहा है। बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है, कोई भी डाउट हो तो कमेंट कीजिएगा। क्वेश्चन ये है कि रेड बिशप पर्यटन स्थल कहाँ है तो आप बताएंगे पिंजौर पंचकुला में। टिक्कर ताल पर्यटन स्थल कहाँ है तो दोस्तों आप बताओगे पिंजौर पंचकुला में। रामगढ़ का किला कहाँ है? पिंजौर में। रानीपुर का किला कहाँ है? पिंजौर में। माउंटेन कवेल पर्यटन स्थल कहाँ है? पंचकुला डिस्ट्रिक्ट में। राजकीय संग्रहालय जो 30 करोड़ की लागत से कहाँ बनाया जा रहा है तो आप बता देना पिंजौर पंचकुला के अंदर ही बनाया जा रहा है। उसके बाद में दोस्तों अपने पास में नाम आता है कमोद, कमोद तीर्थ स्थल, कमोद तीर्थ स्थल, ये कमोद तीर्थ स्थल है, ये भी पिंजौर के अंदर है। और यहीं पर दोस्तों अपने पास में एक टिक्कर ताल पर्यटन स्थल पड़ता है, टिक्कर ताल, टिक्कर ताल अपने पास में जो टिक्कर ताल पर्यटन स्थल है, टिक्कर ताल, ये टिक्कर ताल पर्यटन स्थल भी कहाँ है तो दोस्तों आप बता देना टिक्कर ताल जो पर्यटन स्थल है ये कहाँ पर पड़ता है, टिक्कर ताल पर्यटन स्थल। हालांकि इसके बारे में हम बता चुके हैं, कमोद तीर्थ स्थल, टिक्कर ताल पर्यटन स्थल दोनों पंचकुला डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। उसके बाद में दोस्तों यहीं पर पंचकुला के अंदर एक टीचर होम भी पड़ता है, टीचर होम। एक्चुअल में जो टीचर होते हैं जो पूरे स्टेट से हैं और किसी कारणवश वो पंचकुला किसी काम से जाते हैं तो उनको ठहरने के लिए व्यवस्था की गई है। तो टीचर होम दोस्तों कहाँ है तो आप बताएंगे टीचर होम पंचकुला के अंदर है, पंचकुला के अंदर। बहुत जबरदस्त है, बहुत शानदार तरीके से आप इस पंचकुला डिस्ट्रिक्ट के बारे में पढ़ रहे हो। इसी पंचकुला के अंदर दोस्तों एक अपने पास में गिद्ध संरक्षण, अपने पास में पंचकुला के अंदर गिद्ध संरक्षण व प्रजनन केंद्र पड़ता है। गिद्ध संरक्षण व प्रजनन केंद्र दोस्तों, गिद्ध संरक्षण, गिद्ध संरक्षण व प्रजनन केंद्र कहाँ है तो आप बताएंगे पिंजौर में है। दोस्तों ये कब बना था तो आप बता देना 2006 के अंदर। गिद्ध मतलब जो अपने पास में पहले चील वगैरह हुआ करती थी उनसे रिलेटेड है। धीरे धीरे वो सारी चीजें खत्म हो गई, उनको बचाने के लिए ही गिद्ध संरक्षण व प्रजनन केंद्र बनाया गया था। और गिद्ध संरक्षण, गिद्ध संरक्षण व प्रजनन केंद्र दोस्तों पिंजौर में है जो 2006 के अंदर बना था, ये ध्यान रखिएगा।
एक्चुअल में ये किस किस के सहयोग से बना था, आप नोट कीजिएगा। गिद्ध संरक्षण व प्रजनन केंद्र जो पिंजौर पंचकुला में है, ये किस किस के सहयोग से बना था? तो natural history society, natural history society Bombay के सहयोग से, बॉम्बे के सहयोग से। Zoological society of, zoological society of London के सहयोग से, जूलॉजिकल सोसाइटी ऑफ लंदन के सहयोग से, और royal society of protection, protection world UK के सहयोग से बनाया गया था। तीन सोसाइटियों की मदद से बना था, जिसमें आप लिखेंगे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी बॉम्बे के सहयोग से, जूलॉजिकल सोसाइटी ऑफ लंदन के सहयोग से और royal society of protection world UK के सहयोग से यह बनाया गया था। उसके बाद दोस्तों तित्तर प्रजनन केंद्र, तित्तर, तित्तर प्रजनन केंद्र का जिक्र किया जाए ना, तित्तर बिल्डिंग सेंटर, तित्तर प्रजनन केंद्र, तित्तर प्रजनन केंद्र यदि आपसे पूछे कि तित्तर प्रजनन केंद्र कहाँ है, तो दोस्तों आप बताओगे तित्तर प्रजनन केंद्र पड़ता है पिंजौर में, तित्तर प्रजनन केंद्र पिंजौर में। उसके बाद दोस्तों चिड़िया प्रजनन केंद्र, चिड़िया, अरे चिड़िया प्रजनन केंद्र, अरे पर्यटन नहीं, चिड़िया प्रजनन केंद्र, ये चिड़िया प्रजनन केंद्र भी कहां पर पड़ता है दोस्तों? तो आप बताएंगे पिंजौर के अंदर ही पड़ता है, पिंजौर में। और दोस्तों यहीं पर अपने पास में एक रेड जंगल, रेड जंगल फाउल, रेड जंगल फाउल प्रजनन केंद्र पड़ता है, रेड जंगल फाउल प्रजनन केंद्र, ये भी पिंजौर में। ध्यान रखना, दोनों क्वेश्चनों को नोट करना। चिड़िया प्रजनन केंद्र पिंजौर में, रेड जंगल फाउल प्रजनन केंद्र ये भी कहाँ है दोस्तों साथियों? तो आप बता देना पिंजौर के अंदर ही पड़ता है। उसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आता है फीजेंट व मोनाल प्रजनन केंद्र, फीजेंट व मोनाल प्रजनन केंद्र, फीजेंट व मोनाल प्रजनन केंद्र, ये फीजेंट व मोनाल प्रजनन केंद्र ये भी दोस्तों कहाँ है? तो मोरनी हिल्स के ऊपर, और कहाँ है तो आप बता देना भाई साहब पिंजौर पंचकुला के अंदर है, पिंजौर पंचकुला के अंदर, ठीक है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद में दोस्तों अपने पास में एक वन्य जीव अभ्यारण्य, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, जिसका नाम है खोल ही रैतान, खोल ही रैतान वन्य जीव अभ्यारण्य, खोल ही रैतान वन्य जीव अभ्यारण्य ये कहाँ है? तो आप बताएंगे पिंजौर के अंदर है, पिंजौर में। और उसके बाद में है बीर शिकारगढ़, बीर शिकारगढ़, बीर शिकारगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य। दो वन्य जीव अभ्यारण्य जिसमें नाम आता है, एक बीर शिकारगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य, बीर शिकारगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य ये भी पिंजौर में है। और दोस्तों खोल ही रैतान वन्य जीव अभ्यारण्य का जिक्र किया जाए ना, खोल ही रैतान वन्य जीव अभ्यारण्य का, तो ये भी कहाँ है? तो आप बता देना भाई साहब पिंजौर पंचकुला के अंदर ही पड़ता है, पिंजौर पंचकुला के अंदर। बहुत जबरदस्त तरीके से हम पढ़ रहे हैं, एक एक पॉइंट को बड़े बेहतरीन तरीके का करने का प्रयास अपन कर रहे हैं। आप मेरे साथ में बने रहना, और वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी ग्रुप में शेयर करना। और अभी तक दोस्तों आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि जब भी लेटेस्ट वीडियो आए सबसे पहले आप तक पहुंच सके, ठीक है। देखो हरियाणा के अंदर, हरियाणा की छोटी राजधानी के रूप में विकसित किया जा रहा है किसको, तो आप बता देना पंचकुला को। हरियाणा में प्रतिशत के अनुसार, प्रतिशत के अनुसार सबसे ज्यादा यदि वन पूछे, सबसे ज्यादा वन हरियाणा में प्रतिशत के अनुसार सबसे ज्यादा यदि आपसे वन पूछे कहाँ है, तो आप बताएंगे पंचकुला में। हरियाणा में दोस्तों सबसे कम सिंचाई के साधन, हरियाणा में सबसे कम पशुधन, हरियाणा में सबसे कम गाय, हरियाणा में सबसे कम घर और हरियाणा में सबसे कम जनसंख्या कहाँ की है, तो आप बता देना पंचकुला की है, पंचकुला की। प्रतिशत के अनुसार सबसे ज्यादा वन ध्यान रखिएगा कहाँ है, पंचकुला में। सिंचाई के साधन सबसे कम पंचकुला, सबसे कम पशुधन पंचकुला, सबसे कम गाय पंचकुला, सबसे कम घर पंचकुला, सबसे कम जनसंख्या पंचकुला और सबसे कम पुरुष व महिला पंचकुला, ध्यान रखना। लेकिन हरियाणा में सबसे ज्यादा मक्का कहाँ होता है, मक्का, तो आप बताएंगे दोस्तों पंचकुला में। और सबसे ज्यादा गुलाब का फूल हरियाणा में, हरियाणा में, ना कि भारत में। भारत में सबसे ज्यादा गुलाब चंडीगढ़ में और हरियाणा में सबसे ज्यादा जो गुलाब होता है ना वो पंचकुला के अंदर होता है। कहाँ होता है तो आप बता देना पंचकुला के अंदर। हरियाणा चुनाव आयोग का मुख्यालय, एचएसएससी का मुख्यालय, एचपीएससी का मुख्यालय, पुरातत्व विभाग का मुख्यालय, अधिकतर जो बीज प्रमाणीकरण संस्थान है उसका मुख्यालय, हैफेड का मुख्यालय, साहित्य अकादमी का मुख्यालय, अधिकतर जो हरियाणा के मुख्यालय हैं वो कहां पर स्थित है, पंचकुला के अंदर स्थित है। और उसके बाद में नाम आता है दोस्तों स्वतंत्रता सेनानी अरुणा आसफ अली, स्वतंत्रता सेनानी जिसका नाम है अरुणा आसफ अली। इस स्वतंत्रता सेनानी अरुणा आसफ अली का संबंध कहां से है, तो आप बताएंगे पंचकुला से। जब 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन में दोस्तों महात्मा गांधी को गिरफ्तार कर लिया था, तो गिरफ्तार करने के बाद में जो आंदोलन आगे बढ़ाया था उस व्यक्ति का नाम, उस, उसका नाम क्या था, अरुणा आसफ अली। और 1942 में मुंबई के गवालिया टैंक में, मुंबई के गवालिया टैंक में जो झंडा फहराया था ना वो अरुणा आसफ अली, भारत रत्न प्राप्त करता अरुणा आसफ अली, इन्होंने ही फहराया था। तो मेरे द्वारा दोस्तों दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि जब भी लेटेस्ट वीडियो आए सबसे पहले आप तक पहुंच सके। आज के लिए दोस्तों इतना ही। मेरे को मालूम है भाई साहब पढ़ाई की कदर होती नहीं है, वरना इतना बेहतरीन कहीं पे नहीं मिलेगा कंटेंट, और उसके बावजूद भी व्यू में ऐसी तैसी हुई पड़ी है। ठीक है, कोई बात नहीं, एक दिन आएगा बेटा, तो आप मेरे साथ में जुड़े रहना, कंटिन्यू वीडियो आएगी। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा, धन्यवाद।